जय हिंद साथियों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर प्रोग्राम में आप सभी छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर के विद्यार्थियों का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि इसी प्रकार आप अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखें और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। आइए पहले जो है हम एक शुभ विचार पे चर्चा करेंगे, देन उसके बाद हम अपना सत्र चालू करेंगे। तो लेखक कहता है कि जो व्यक्ति अपनी सोच बदल सकता है वो दुनिया बदलने की ताकत रखता है। बिल्कुल सही बात है साथियों कि जो है सब इंस्पेक्टर के विद्यार्थी निरंतरता अपनी बरकरार रखे हैं और अपनी सोच जो है वो किसी भी निगेटिव पोर्शन में नहीं बदल रहे हैं कि हमें जो है कब भर्ती परीक्षा होगा या नहीं होगा। तो उनकी निरंतरता जो है देखने को मिलती है आज की डेट में छत्तीसगढ़ के सारे मैदानों में कि वो अपना जो है कर्म भूमि में पसीना बहाते जा रहे हैं। तो इसी उद्देश्य के साथ, इसी लक्ष्य के साथ जो है अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखनी है और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी करके हमारा जो सपना है छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर का उसे प्राप्त करना है। क्लियर? आइए हम स्टार्ट करते हैं अपना सत्र। तो मैंने पिछली कक्षा में बता दिया था कि सब इंस्पेक्टर भर्ती प्रक्रिया किस प्रकार से होगी, किस चर, किस चरण में होगी। और याद रखिएगा साथियों, जो बच्चा इसमें पहली बार आ रहा है तो उससे मैं निवेदन करना चाहूंगा कि वो आपका चैनल को सब्सक्राइब करे एंड बेल आइकन को दबाए ताकि जो है उसे नोटिफिकेशन अच्छी तरह से प्राप्त हो सके। और 25 तारीख से लेकर आपका 25 अगस्त तक के जो ये सत्र चलने वाला है उसमें वो पार्टिसिपेट करके अपनी तैयारी को बेहतर और एक सुनिश्चित कर सके। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं हम। <clears throat> भारत का भूगोल चल रहा है। भारत का भूगोल का पहला टॉपिक हमने कवर किया। अब आज जो है हम कवर करने वाले हैं भारत के भूगोल के अंतर्गत आपका भारत का भौगोलिक विभाजन और साथ में पर्वत श्रेणियों को भी अध्ययन कर लेंगे। क्लियर? आइए प्रश्न के दौर पे सारी चीजें समझते हैं भाई। आइए देखें, भारत कटने नहीं होगा भाई, है ना, ये क्या होगा, कितने, भारत कितने प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजित है? तो याद रखिएगा साथियों, भारत जो है चार प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजित है। वो किस प्रकार से है? तो ऊपर में आपको मिलेगा आपका विशाल पर्वत श्रृंखला, ठीक है, हिमालय जिसे कहा जाता है, उत्तर का विशाल पर्वत श्रृंखला, देन उसके बाद आपका मध्य का मैदान, उसके बाद जो है आपका पेनिनसुलर प्लेटू मतलब कि आपका प्रायद्वीपीय भारत का पठार, और तट और तट और द्वीप को एक साथ जो है मर्ज किया जाता है। ये नक्शे में देखते हैं, टेंशन मत लो। तो चार प्राकृतिक विभाजन विभाजन में इस विभाजित किया गया है, चार प्राकृतिक भागों में इसे विभाजित किया गया है। तो आइए देखते हैं इसे, ठीक। तो मैंने बताया कि उत्तर का विशाल पर्वत श्रृंखला, ठीक है, हिमालय बोल दें तो भी क्या टेंशन था इसमें, ठीक है। उसके बाद आपका ये वाला मैदान वाला क्षेत्र, ठीक है, विशाल मैदान, फिर उत्तर का विशाल मैदान, और ये हो गया आपका पेनिनसुलर प्लेटू या आपका क्या कहलाएगा, प्रायद्वीपीय भारत का पठार, और तट वाला क्षेत्र और द्वीप वाला क्षेत्र को एक साथ काउंट किया जाता है। क्लियर है इतना? ठीक। तो चार प्राकृतिक विभाजन इसका इस प्रकार से है। आगे बढ़ते हैं, आइए।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मरुस्थल है? देख लेते हैं भाई, आइए ऑप्शन। सिंधु क्षेत्र, फिर उसके बाद गंगा क्षेत्र, असम क्षेत्र, मध्य भारत का क्षेत्र। तो मध्य भारत का क्षेत्र हो ही नहीं सकता मरुस्थल, ठीक है, गंगा क्षेत्र हो ही नहीं सकता क्योंकि कृषि के लिए बहुत ही संपन्न क्षेत्र है। असम वाला क्षेत्र जो है आपका ये वन से जो है वो आच्छादित है, तो वन वाला क्षेत्र है और आपका यहाँ सबसे ज्यादा वर्षा होती है आपका चेरापूंजी वाले क्षेत्र में, मासिनराम वाले क्षेत्र में, गारो खासी जयंतिया वाली पहाड़ियों के क्षेत्र में, आगे में पढ़ेंगे। तो सिंधु का क्षेत्र जो है आपका मरुस्थल है, वो कैसे, तो याद रखिएगा शीत मरुस्थल क्षेत्र के अकॉर्डिंग ये प्रश्न किया गया है। आपको देखेगा यहाँ, इसे मैं मिटाल रहा हूँ साथियों, ये क्षेत्र है आपका सिंधु नदी का निकलने का, और ये निकली और ये जो है लद्दाख वाले क्षेत्र से ये निकलती है और गुजरती है। तो लद्दाख वाला क्षेत्र जो है आपका शीत मरुस्थल कहलाता है, श्वेत मरुस्थल कहलाता है, तो आपका शीत मरुस्थल कहलाता है। तो इसीलिए जो है इस क्षेत्र को क्या कहा जाता है आपका मरुस्थली क्षेत्र, जो कि सिंधु सिंधु नदी के क्षेत्र के अंतर्गत आती है। क्लियर। अब ये मत बोलना सर वहाँ कृषि तो कर सकते हैं, अरे भाई बर्फ से इतना ढके रहेगा कहाँ से कृषि करेंगे, ठीक। और कुछ साइंटिफिक आप लोग के दिमाग में आया होगा तो वहाँ जाके मतलब ट्वीट कर दो किस प्रकार से कर सकते हैं, लेकिन याद रखना है सिंधु क्षेत्र। अब अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान प्रणाली भारत में नवीनतम है? तो याद रखिएगा जो आपका गोंडवाना क्रम की चट्टान है वो सबसे नवीनतम चट्टान कहलाती है भारत में। अब ये कौन क्या क्या देखे, देखो विंध्यन क्रम की चट्टान कहाँ है भारत के, आइए देख लेते हैं। विंध्यन है, कड़प्पा है, धारवाड़ है और गोंडवाना है। तो आओ देखते हैं, ये रही भाई, देखो ये वाला क्षेत्र जो है ये पूरा विंध्यन क्रम की चट्टान वाला क्षेत्र है, उत्तर मध्य प्रदेश वाले क्षेत्र में, विंध्य की पहाड़ी वाले क्षेत्र में। देन उसके बाद आपका अगर कहा जाए कि गोंडवाना लैंड, गोंडवाना क्षेत्र कहाँ है, तो आपका ये जो आपका विदर्भ वाला क्षेत्र हो गया, थोड़ा सा गोंडवाना का पार्ट आता है, और ऊपर छोटा नागपुर का पठार वाला क्षेत्र जो कि इधर तक के फैला हुआ है, ये पूरा आपका गोंडवाना क्षेत्र कहलाता है। इससे कौन सा मिनरल निकलता है कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। आपका कोयला निकलता है भाई, मैं बता देता हूँ, इतनी छोटी सी बात क्यों पूछ रहे हो बोल दोगे सर। तो आपका गोंडवाना क्रम की चट्टान जो है आपका सबसे नवीनतम है। धारवाड़ जो है उसके बाद आती है, धारवाड़ से जो है आपका क्या निकलता है, सबसे ज्यादा मिनरल प्राप्त होता है, कौन से क्षेत्र में है, तो आपका <clears throat> कर्नाटक वाले क्षेत्र में है। ये पूरा धारवाड़ का एरिया है भाई, ठीक है, ये पूरा धारवाड़ का क्षेत्र है, ठीक। सबसे ज्यादा मिनरल लौह अयस्क सबसे ज्यादा प्राप्त होता है छत्तीसगढ़ में है ना, नीचे में दंडकारण्य वाला क्षेत्र, ठीक है। आगे बढ़े, कड़प्पा क्या है, चूना पत्थर डोलोमाइट निकलता है कड़प्पा से, पता होगा सब आप लोग को, ठीक। लेकिन मैं बता दे रहा हूं आप लोग को, कड़प्पा शैल समूह जो है जिसे डोलोमाइट और आपका क्या निकलता है, चूना पत्थर। हिर्री माइंस जो है बहुत प्रसिद्ध है डोलोमाइट के लिए। आगे बढ़ते हैं <clears throat> कि भारत के पश्चिमी घाट को क्या कहा जाता है। भारत के पश्चिमी घाट को कहा जाता है साथियों, याद रखना, सह्याद्री। नीलगिरी अपने आप में एक पर्वत श्रृंखला है, शिवालिक श्रृंखला मैं अभी बताऊंगा, हम जब हिमालय में आएंगे तो अरावली जो है सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला है जो हमारे भारत में विद्यमान है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं, चलो नक्शे में बना ही लेते हैं ये सब, ठीक है। तो ये दिख रहा है सह्याद्री वाला क्षेत्र, ठीक है, ये सह्याद्री क्षेत्र, ये आपका पश्चिमी घाट को कहा जाता है, पूरा सह्याद्री सह्याद्री पर्वतमाला है ना इधर, ये पूरा सह्याद्री पर्वतमाला है, याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद ये पूर्वी घाट है, ये उत्तरी सरकार का तट कहलाता है, ठीक है। डेल्टा क्षेत्र है, ये पूरा का पूरा डेल्टा क्षेत्र है। आप कौन सा डेल्टा क्षेत्र, तो गंगा नदी में पढ़ेंगे, जब गंगा नदी जब हम यहाँ से निकालेंगे तो आपका गंगा नदी क्षेत्र जो है पूरा डेल्टा बनाती है। उसके बाद आपका देखें तो आपका तट याद रहना चाहिए, कोंकण तट कहाँ से कहाँ तक के है, तो याद रखना है दमन दीव से लेकर आपका गोवा तक के। पश्चिमी घाट कहलाता है केना, आपका <clears throat> केना, किनार तट जो है आपका कर्नाटक, ठीक है। उसके बाद आपका मालाबार तट, मालाबार तट क्या है आपका, ये आपका केरल वाले तट को यहीं आए थे ना आपके सबसे पहले आ, मतलब वास्को डी गामा, क्लियर। तो ये सब सारी चीजों को याद रखना है, क्लियर। उसके बाद आपका याद रखना है कोरोमंडल तट कहलाता है आपका तमिलनाडु वाला क्षेत्र, पूर्वी घाट के, पूर्वी घाट का मैदान के क्षेत्र वाला इधर, ठीक है। और आपका आंध्र प्रदेश से लेकर उड़ीसा तक के उत्तरी सरकार प्रश्न कई बार पूछा गया है, क्लियर है। ये नीलगिरी की पहाड़ी है, ठीक है। तो पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट, पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट एक जगह कहाँ मिलते हैं, तो नीलगिरी की पहाड़ी में मिलते हैं, ठीक है। दोदा बेटा इसकी सबसे ऊंची चोटी है। और आपका अगर पूछेगा कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो याद रखिएगा अन्नामुड़ी, ठीक है। अन्नामुड़ी जो है आपका क्या है, सबसे ऊंची चोटी है। आगे बढ़ते हैं, काठियावाड़ा प्रायद्वीप किस राज्य में है, तो आओ दिखा देता हूँ फिर से नक्शा में। ये रहा आपका काठियावाड़ा तट, काठियावाड़ा प्रायद्वीप कहाँ है आपका, तो गुजरात में। क्लियर, कहाँ गए भाई, आइए। तो काठियावाड़ा आपका प्रायद्वीप कहाँ है, तो गुजरात में स्थित है, क्लियर है। तो ऐसे मैप से सारी चीजें को हम लोगों हमें याद रखना अनिवार्य है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं, आइए। उसके बाद है न्यू मूर द्वीप किन दो देशों की सीमा पर स्थित है? दो होगा ना भाई, बोर्ड महोदय नाराज नहीं होइए। तो क्या है आपका, दो होगा, ये क्या होगा, दो। अब इसे समझना है। दरअसल बात ऐसी है साथियों, आइए देख लेते हैं नक्शे में एक बार फिर से। फिर बोलोगे सर नक्शे से बताओ, नक्शे से ही बता देते हैं भाई। इधर आ जाता हूं मैं, देखो यहां से निकलती है आपकी ब्रह्मपुत्र नदी और ये जो है इस प्रकार से यहाँ जाके मिलती है गंगा नदी से। ये आपके गंगा नदी निकली, पूरा बताऊंगा आपका क्या बोलते हैं नदी अपवाह तंत्र का। अब जो है गंगा नदी का क्षेत्र और ब्रह्मपुत्र का क्षेत्र जो है आपका डेल्टा बनाती है, ठीक है। यहाँ जो है सुंदरवन का डेल्टा याद रखना है, कहाँ है, वेस्ट बंगाल में, ठीक है। बंगाल टाइगर भारत का राष्ट्रीय पशु, ठीक है। तो यह वाला क्षेत्र जो है ये यहाँ के गाद से जितने भी जो है आपका यहाँ से गाद आया उससे तैयार हो गया आपका एक द्वीप, और ये जो है आपका भारत और बांग्लादेश के बीच में जो है विवाद का क्षेत्र हो गया है, और ये आपका न्यू मोर द्वीप कहलाता है, इसीलिए इसका नाम न्यू मोर द्वीप, मतलब नया जो है ज्यादा बन गया है, कौन सा, न्यू मोर द्वीप, क्लियर है। तो किसके बीच में है भाई, कहाँ गया प्रश्न हमारा, ये हो गया तो भारत और बांग्लादेश के बीच में, ठीक है। भारत और श्रीलंका के बीच में भारत और श्रीलंका को कौन अलग करता है एक दूसरे? तो पाक जलडमरू मध्य, पिछली कक्षा में बताया था मैं, ठीक है, प्रश्न दस बार पूछते हैं वहां से। देश में निम्नांकित में से कौन सा भौगोलिक क्षेत्र सबसे प्राचीन है? देखो भाई देख लेते हैं। हिमालय पर्वत, हिमालय का पर्वतीय क्षेत्र सबसे नया, ये एकदम नवीन है, सबसे नवीन, सबसे नवीन है। उत्तर भारत का विशाल मैदान, ये तो हिमालय की वजह से बना है, बताया प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी हुई थी, ठीक है, गोंडवाना लैंड अंगारा लैंड से मिला तो क्या बना आपका, नहीं बताया था क्या? चलो बता देता हूँ। दरअसल क्या है, करोड़ों वर्ष पहले प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी हुई थी, वो उसकी वजह से जो है अंगारा लैंड गोंडवाना लैंड से मिला और जो है हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ, इसीलिए सबसे नवीन इसे आपका पर्वत श्रृंखला कहा जाता है। और आपका उत्तर का विशाल मैदान जो है उसी की वजह से बना। अब देख क्या है मसला, ये है कि अगर आप एक देखें तो यहाँ समझ लेते हैं भाई, आइए दो मिट्टी का पात्र रखते हैं और इन दोनों को एक साथ जो है आप मिला दीजिए, तो एक क्षेत्र जो है वो उठ जाएगा, ये वाला क्षेत्र उठ जाएगा और ये वाला क्षेत्र कुछ इस प्रकार से आपका तैयार हो जाएगा। तो ये उठ गया और ये वाला क्षेत्र जो है आपका क्या कहला बन गया, मैदान बन गया। तो ये मैदान जो है इसी की वजह से बना है, किसके, हिमालय पर्वत के कारण। और उत्तर भारत का हिमालय पर्वत का के कारण बना है आपका उत्तर भारत का विशाल मैदान, और हिमालय पर्वत जो है वो सबसे नवीन पर्वत है। भारत का प्रायद्वीपीय पठार, यस, प्रायद्वीपीय पठार जो है वो आपका गोंडवाना लैंड का पार्ट था, जो कि पहले से जो है आपका तैयार था। अब मेडा का मेडागास्कर वाला क्षेत्र, आइए भाई पहले नक्शे में बता दूं, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे आप लोग, नहीं होना है कंफ्यूज। आओ देखो, देखो साथियों, दरअसल ऐसी बात है, करोड़ों साल पहले जो है पृथ्वी दो भागों में विभक्त थी, एक था आपका अंगारा लैंड और एक हो गया आपका गोंडवाना लैंड। तो साथियों ये वाला पोर्शन जो है हमारा वो है आपका गोंडवाना लैंड, ठीक है, गोंडवाना लैंड, और ये हो गया हमारा अंगारा लैंड। ये जो है करोड़ों साल जो है भू अस्थिरता की वजह से जो है वो टकराया और ये बीच से गुजरता था आपका टेथिस सागर। तो ये प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी हुई और वही बता रहा था, कोई भी मिट्टी का पात्र अगर रखते हैं उसे दोनों को एक साथ मिलाते हैं, तो ये रखा है और ये रखा है, दोनों को एक साथ अगर मिलाते हैं तो एक क्षेत्र जो है ऐसे करके उठ जाएगा जिस तरफ से ज़्यादा प्रभाव होगा, और ये मैदान का निर्माण हुआ। इसीलिए हिमालय यहाँ नवीन रूप से तैयार हुआ और इस क्षेत्र में जो है आपका मैदान नजर आता है। क्लियर है? आगे बढ़े। अब जो है हम कहाँ थे, आपका काठियावाड़ा हो गया है। अब जो है देश, हाँ, तो प्रायद्वीपीय भारत का पठार जो है सबसे पुराना है, जो कि पहले से गोंडवाना लैंड का हिस्सा था। क्लियर। अब पूर्वी तटीय मैदान, तो ये तो भाई उसी का भाग था, लेकिन आपका ये बाद में बना। आगे का अगर जो है आपका इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़े।
अगला है निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए, देख लेते हैं भाई। अब देखो आ गया हिमालय महोदय। हिमालय महोदय जो है वो आपका दो प्रकार से प्राकृतिक विभाजन के रूप में बटा है। पहला हो गया आपका ट्रांस हिमालय, फिर उसके बाद वृहद हिमालय, फिर उसके बाद लघु हिमालय, फिर उसके बाद शिवालिक हिमालय। इस क्षेत्र से बटा है, आगे मैं सारी चीजें बताता हूँ। लेकिन जो है इस प्रकार से भी हिमालय बटा है नदियों के अकॉर्डिंग। तो नदी कौन कौन सी है? तीस्ता नदी और ब्रह्मपुत्र नदी, ये जो है असम हिमालय का क्षेत्र कहलाता है। नक्शे में आइए समझते हैं हम एक बार, कहाँ गए, ये रहा। तो ये दिखाई दे रहा है तीस्ता नदी और आपका ब्रह्मपुत्र नदी, ये असम हिमालय का भाग है। हिमालय पर्वत के बारे में पहले हम चर्चा कर लेते हैं, आइए भाई, ठीक है। तो आपका इधर मैं एक और नक्शा बना लेता हूँ, दो प्रकार से जो बता रहा हूँ उसे बता देता हूँ। ये वाला हो गया आपका ट्रांस हिमालय वाला क्षेत्र, जो कि आपका काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और पीर पंजाल वाले क्षेत्र में फैला हुआ है। तो फिर उसके बाद जो है आपका सबसे बड़ा आता है वृहद हिमालय क्षेत्र, जो आपका नंगा पर्वत से लेकर आपका नामचा बरवा तक के फैला है, ठीक है। एनपी और एनबी लिख दिया हूँ यहाँ, क्लियर। देन उसके बाद आपका लघु हिमालय आता है, जहाँ सबसे ज़्यादा पर्यटन स्थल पर मिलेगा आपको। पर्यटन स्थल जब हम पढ़ेंगे तो सारा चीज़ कवर कर लेंगे, ठीक है। तो एक स्मार्ट स्टडी वे पे चलना है तो आराम से समझना है। सबसे पहला क्या हो गया आपका ऊपर में वृहद हिमालय, ठीक है, सॉरी ट्रांस हिमालय। सबसे ऊपर क्या है आपका ट्रांस हिमालय। कभी कभी बोलने में त्रुटि हो जाती है भाई, क्षमा चाहूंगा। कौन सा है? ट्रांस हिमालय, ठीक, ट्रांस हिमालय ऐसे लिख देता हूँ भाई। उसके बाद है आपका वृहद हिमालय, जो कि नंगा पर्वत से लेकर नामचा बरवा तक के फैला है। सिक्किम में सबसे ऊंची चोटी है इसकी आपका कंचनजंगा। देन उसके बाद आपका आता है लघु हिमालय। उसके बाद आपका ऐसे पिछले भाग में बटा हुआ है, वह है आपका शिवालिक पर्वत श्रृंखला, जिसे हिमालय की पद स्थली भी कहा जाता है। तो इस भाग में भी विभक्त है हिमालय पर्वत श्रृंखला और इस भाग में भी विभक्त, विभक्त है। ये जो है आपका किस विषय से है, ये आपके इनके जो है चट्टानों की स्थिति पर आधारित है कि कौन सा, और आपकी इनकी ऊंचाई की स्थिति पर भी आधारित है। और ये जो है आपका नदियों की स्थिति पर आधारित है कि आपका असम हिमालय ब्रह्मपुत्र और तीस्ता नदी से के दूर में रहे, मतलब क्षेत्र में आता है। नेपाल हिमालय जो है तीस्ता नदी और काली नदी के किनारे आता है, और काली नदी और सतलज नदी जो है आपका किसके क्षेत्र में आता है, कुमायूं हिमालय के क्षेत्र में आता है। और पंजाब हिमालय देखा जाए तो आपका सतलज नदी और सिंधु नदी के क्षेत्र के अंतर्गत आता है। क्लियर है? तो वही पूछ रहा है भाई यहाँ प्रश्न में। आइए देखें कहाँ गए प्रश्न महोदय, ये रहे प्रश्न महोदय। तो प्रश्न महोदय बोल रहे हैं कि असम हिमालय मैंने बताया तीस्ता और ब्रह्मपुत्र नदी, कुमायूं हिमालय कहाँ है, सतलज से काली नदी, बिल्कुल सही है, ठीक है। एक दो दिखाई दे रहा है, एक दो कहीं, ये रहा आंसर इसका। तो ऐसे आगे बढ़ना है आंसर लगा के, तो ये हो जाएगा आपका मैप ओरिएंटेड सारी चीज। आगे बढ़े तो ये क्या हो जाएगा, नेपाल हिमालय और ये पंजाब हिमालय, सिंधु नदी और सतलज नदी बताया था। आगे बढ़े, इस नक्शे को स्क्रीनशॉट लेके याद भी करना है, ठीक। उसके बाद है निम्न में से कौन सा सक्रिय ज्वालामुखी है, तो एक और एक जो है सक्रिय हिमालय आपका ज्वालामुखी है जो है आपका कौन सा, बैरन द्वीप। बैरन द्वीप तो है ही नहीं इसमें, नारकोंडम द्वीप नहीं है, बै, ये बैंस नहीं होगा भाई, है ना, ये होगा आपका बैरन। क्या होगा, बैरन द्वीप। तो बैरन द्वीप होगा आपका सक्रिय ज्वालामुखी, ठीक है, हलचल होते रहती है इसमें, जो कि कहाँ है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में, ठीक है। एक आंसर बताऊंगा कि अंडमान एक मतलब आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में ये किस में स्थित है, अंडमान में है कि निकोबार में है, क्लियर है। और उसमें भी ये बताइए कि ग्रेट निकोबार में है कि आपका मिडिल निकोबार में है, ये सब सारा चीज आप इसमें एक बार चर्चा करके बिल्कुल कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा। हिमालय किस प्रकार का पर्वत है, ठीक है, वीडियो को पॉज करिए, एक बार चेक करिए, फिर उसके बाद आंसर आप तुरंत दीजिए, मतलब यहीं बैठ के सारा चीज करना है, ठीक है, मैं टास्क दे रहा हूं आप लोग को। हिमालय किस प्रकार का पर्वत है, तो याद रखिएगा हिमालय एक वलित पर्वत है जिसे मोड़दार कहा जाता है, तो मोड़दार पर्वत है हिमालय, क्लियर है। आगे बढ़े, अगला है पश्चिमी भाग में, पश्चिमी भाग में हिमालय की श्रेणियों का दक्षिण से उत्तर की ओर निम्नलिखित में से कौन सा, मतलब दक्षिण से उत्तर की ओर, ओके ठीक है, मतलब कि देख लेते हैं एक बार, दक्षिण से उत्तर की ओर, तो दक्षिण में सबसे पहले मैंने बताया था शिवालिक आएगा, क्या आएगा, शिवालिक, ठीक है, शिवालिक, तो शिवालिक वाले में जाऊंगा, दो में दिख रहा है शिवालिक, क्लियर। उसके बाद आता है आपका लघु हिमालय, लघु, तो लघु हिमालय कहाँ दिख रहा है, ये रहा लघु हिमालय, ये रहा आंसर। तो इस वे पे जाना है, जैसे हमने पढ़ा कि सबसे पहले ट्रांस हिमालय है, देन उसके बाद आपका बृहद हिमालय है, देन उसके बाद आपका है लघु हिमालय, फिर शिवालिक हिमालय। तो इसी को उल्टा पूछ दिया है आपका दक्षिण से उत्तर की ओर, तो पहले क्या हो जाएगा, शिवालिक हो जाएगा, फिर लघु होगा, फिर उसके बाद आपका शिवालिक होगा, फिर उसके बाद लघु होगा, फिर बृहद होगा, फिर उसके बाद आपका ट्रांस हिमालय होगा, ठीक है। तो ऐसे दिमाग के चच्चू खोल के बनाने हैं, क्लियर। आगे बढ़े, अगला है किन डॉ, डॉ नहीं होगा भाई ये, ठीक है, ये हमेशा इसका दो डॉ हो जाता है, क्षमा चाहूंगा, अब मैं भी दो लिख दिया भाई, तो क्या हो जाएगा ये दो। किन दो पर्वत श्रेणियों के मध्य कश्मीर घाटी स्थित है, तो किसके स्थित है, किसके बीच में स्थित है, तो याद रखिएगा वृहद हिमालय और पीर पंजाल, ठीक है। अब देखो ये क्या बोला भाई, वृहद हिमालय और पीर पंजाल, मैंने बनाया था कि आपका काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल, और ये वाला क्षेत्र जो है वो वृहद हिमालय होगा। अब ऐसे में नहीं समझ में आएगा आप लोग को, एक बार मैं आप लोग के तरीके से बता देता हूँ, समझ में आ सकता है भाई, बिल्कुल नहीं है। एक बार नक्शा ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ, या नक्शे में ही चले जाते हैं हम, नक्शे में ही चले जाते हैं। आइए, ये रहा नक्शे महोदय। अब इस नक्शे महोदय में जो है आपका हम देख लेते हैं सारी चीजें। मैंने बताया आप लोग को कि ये हो गया आपका ट्रांस हिमालय, जो कि काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और पीर पंजाल श्रेणी में बटा हुआ है, ठीक है। अब जो है ये वाला क्षेत्र कहलाएगा आपका वृहद हिमालय, जो कि आपका क्या कहाँ से कहाँ, नंगा पर्वत से लेकर नामचा बरवा तक के फैला हुआ है। सिक्किम में सबसे ऊंची चोटी है इसकी कंचनजंगा, भारत में स्थित, ठीक है। अगर नेपाल में कहेगा तो आपका माउंट एवरेस्ट। तो आपका ये वाला क्षेत्र में है वृहद हिमालय, तो ये इस क्षेत्र में आपका मिलेगा पीर पंजाल और आपका वृहद हिमालय के बीच में कश्मीर घाटी। इसको एकदम परफेक्ट नहीं बनाया जा सकता, नक्शे में जो है बेहतर तरीके से दिखेगा। तो ये वाला जो पीर पंजाल वाला क्षेत्र है और वृहद हिमालय क्षेत्र है, इसके बीच में कश्मीर घाटी मिलेगी। तो इसे जो है इस प्रकार से समझना है, ठीक। अब बोल दोगे सर पंजाब वाले क्षेत्र में ले लिए हो, नहीं, कश्मीर घाटी ऊपर है तो कश्मीर घाटी उस प्रकार से है, ठीक है, क्लियर। आगे बढ़े, आओ भाई कहाँ थे, ये हो गया अपना किन दो पर्वत श्रेणियों के मध्य, तो बताया भाई वृहद हिमालय और पीर पंजाल, ठीक है। आगे बढ़े, अगला है हमारा निम्नलिखित भारत का बेसाल्टी लावा प्रदेश है। तो कौन सा है बेसाल्टी लावा प्रदेश? तो बेसाल्टी लावा प्रदेश आपका कहलाएगा दक्कन का पठार, बेसाल्टी लावा प्रदेश है, ठीक है। आगे बढ़े, अगला प्रश्न है हमारा प्रायद्वीपीय भारत की कोयला पट्टी किस काल में विकसित हुई है? तो देखो भाई कोयला से संबंधित जो चीज है वो गोंडवाना आपका शैल समूह से संबंधित होता है, तो याद रखिएगा इसका आंसर कहीं और नहीं जाना है, तो क्या हो जाएगा, गोंडवाना काल से संबंधित है। क्लियर है, आगे बढ़े। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सी भारत की नवीनतम पर्वत श्रेणी है? तो कौन सी पर्वत श्रेणी सबसे नवीनतम है? नवीनतम मतलब कि आपका सबसे नई कौन सी है, तो याद रखिएगा आपका कौन सी है, हिमाद्री श्रेणी, मतलब कि हिमालय श्रेणी, ठीक है। और आपका अरावली पर्वत श्रृंखला जो है वो सबसे पुरानी है, सबसे क्या है, पुरानी है। क्लियर, सबसे पुरानी कौन सी है, अरावली पर्वत श्रृंखला। क्लियर, आगे बढ़े। अगला है निम्न कथनों के आधार पर सही विकल्प का चुनाव करें। प्लेट विपर क्या है आपका, प्लेट विवर्तनिकी का सिद्धांत उन्नीस सौ सड़सठ में एच एच हेस से एक्चुअली दरअसल बात यह है साथियों, ये वाला जो कथन है वो असत्य होगा, और असत्य को इस प्रकार से होगा कि प्लेट टेक्टोनिक का जो सिद्धांत है, जो मैंने आप लोग को बताया कि गोंडवाना लैंड और अगारा लैंड के बारे में बहुत सारे विद्वानों का मत है, तो एकदम परफेक्टली नहीं कहा जा सकता कि आपका ये CGPSC में पूछा गया प्रश्न है, तो आपका ये गलत हो जाएगा। देन उसके बाद प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत समुद्र तल विस्तारण सिद्धांत पर आधारित है। बिल्कुल जैसे कि मैंने बताया कि समुद्र तल का विस्तारण प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी कहलाता है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा, एक सत्य है परंतु कथन दो असत्य है। क्लियर है, तो इस प्रकार से इसे समझा जा सकता है।
अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक सत्रह, साइलेंट वैली निम्नलिखित राज्यों में से किसमें स्थित है? तो याद रखिएगा साइलेंट वैली जो स्थित है वो आपका किसमें स्थित है? केरल में स्थित है। क्लियर? आगे बढ़े, साइलेंट वैली किसमें है? केरल में है। आगे बढ़ते हैं, हिमालय पर्वत श्रेणियां निम्नलिखित में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है? ओके ठीक है, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम। तो देखो उत्तराखंड भी है, उत्तराखंड वाला क्षेत्र में आता है आपका त्रिशूल पहाड़ियां हो गए, आपका केदारनाथ वाला जो है वो हिमालय के पार्ट है, ठीक है। उसके बाद आपका हो बंदरपूंछ हो गया, ये सारा कहाँ मिलेगा आपको? उत्तराखंड में। देन उसके बाद है आपका सिक्किम तो है ही है, ठीक है। हिमाचल प्रदेश वाला क्षेत्र आता है, हिमाचल प्रदेश वाला क्षेत्र आता है, उत्तर प्रदेश वाला क्षेत्र नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि नेपाल के नीचे वाला क्षेत्र जो है आपका तराई वाला क्षेत्र आ जाता है, जो कि हिमालय का क्षेत्र नहीं आता। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। आगे बढ़े, अगला प्रश्न है हमारा, हिमालय के किस भाग पर करेवा भू आकृति पाई जाती है? तो करेवा याद रखना साथियों कि ये एक झील निक्षेप है, झील से बना गया क्षेत्र है, जहां जो है किसका खेती किया जाता है? तो केसर की खेती करने वाला क्षेत्र कहलाता है आपका करेवा क्षेत्र। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका कश्मीर हिमालय वाला क्षेत्र जो है आपका इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। कश्मीर हिमालय वाला क्षेत्र जो है इसका उत्तर होगा साथियों। क्लियर है? आगे बढ़े, मतलब जितने भी प्रश्न दिए जा रहे हैं यहाँ से जो है प्रश्न पूछने की आशंका बहुत है, याद रखिएगा साथियों। आगे बढ़े, अगला है भारत का पूर्वी घाट किस प्रकार का पर्वत है? तो याद रखिएगा भारत का जो पूर्वी घाट है वो किस प्रकार का पर्वत है देख लेते हैं। ज्वालामुखी हो गया, ब्लॉक पर्वत हो गया, मोड़दार हो गया, अवशिष्ट पर्वत। तो पूर्वी घाट कहा जाएगा तो अवशिष्ट पर्वत है। कैसा है आपका? अवशिष्ट पर्वत के अंतर्गत आता है, जो कि आपका नदियों की डेल्टाओं से बना गया क्षेत्र है और आपका अवशिष्ट पर्वत। लेकिन निरंतरता अगर देखा जाए तो कहाँ किस पर्वत श्रृंखला में है तो आपका पश्चिमी घाट वाले क्षेत्र में है, ठीक। आशा करता हूं ये सारी चीजें आप लोग को समझ में आई होगी। इसी के साथ इजाजत चाहूंगा। जय हिंद, जय भारत।